Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम salwar की कटिंग करेंगे। इसके पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसके लिए हमने दो मीटर फैब्रिक लिया है और इसकी विड्थ है फोर्टी फोर इंच। तो देखिए, salwar के लिए हमें ये तीन मेजरमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है। एक है लंबाई, दूसरा है हिप साइज़ और तीसरा है बॉटम राउंड। सबसे पहले हम इस फैब्रिक को ओपन कर लेंगे। तो इसको हमने ओपन कर लिया है, ये इसकी लंबाई है। तो लंबाई से हम इसको डबल फोल्ड करेंगे इस तरह से। तो देखिए, इस तरह से हमने इसको डबल फोल्ड कर लिया है। यहाँ पर ये फोल्ड साइड है। तो अभी हम इसको चौड़ाई में फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से उठाकर हमें इसको फोल्ड करना है। तो पूरा ही फोल्ड कर लेना है यहाँ पर। तो देखिए, इस तरह से हमने इसको फोर फोल्ड कर लिया है। यहाँ पर ये ओपन साइड है, फोर लेयर्स है और यहाँ पर ये फोल्ड साइड है। ऊपर की तरफ हमारी ओपन साइड है और नीचे की तरफ फोल्ड साइड है। तो मार्किंग हम ऊपर की तरफ से करेंगे। सबसे पहले हमें लेंथ लेनी है। तो salwar की रेडी लेंथ है थर्टी नाइन इंच, उसमें से हमारा सात इंच का बेल्ट कट होगा। तो इस तरह से हमें इंची टेप को सात इंच ऊपर की तरफ रखना है। तो सात इंच यहाँ पर रखेंगे इंची टेप को और उसके बाद हम थर्टी नाइन इंच लेंथ के लिए निशान लगाएंगे। और उसके बाद हमें डेढ़ इंच का मार्जिन लेना है नीचे से फोल्डिंग के लिए। अभी इन दोनों निशानों को हम सीधा करेंगे। अभी यहाँ पर हम बॉटम के लिए निशान लगाएंगे। तो हम यहाँ पर सात इंच पे निशान लगाएंगे। तो नॉर्मली सात से साढ़े सात इंच बॉटम रहता है salwar का। तो मैं यहाँ पर सात इंच पे निशान लगा रही हूँ। उसके बाद यहाँ से हम इसको डेढ़ इंच तक तिरछा कर लेंगे, क्योंकि बाद में जब हमारा यहाँ से इसको फोल्ड करेंगे तो फैब्रिक कम पड़ जाता है। तो इसके लिए हमें तिरछा ले लेना है। अभी देखिए, यहाँ पे जो ओपन साइड है यहाँ से हम दो इंच पे मार्क करेंगे।
और यहाँ से हमें आसन के लिए निशान लगाना है। तो आसन के लिए जितना आपका हिप का साइज़ है उसको आपको सिक्स से डिवाइड करना है। तो मेरा हिप साइज़ है थर्टी सिक्स इंच, उसको सिक्स से डिवाइड करते हैं तो वो आ जाता है six inch plus one inch margin ले लेंगे तो वो आ जाता है सेवन इंच। तो यहाँ पर हमारा आसन आ गया है सेवन इंच। यहाँ पर स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे। तो सभी साइज़ के लिए फॉर्मूला सेम रहेगा आसन का। अब यहाँ से हम दो इंच पर मार्क करेंगे और आसन के लिए गोलाई दे देंगे। तो इस तरह से यहाँ पर गोलाई देने से आपको salwar में मियानी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अभी हम इन दोनों निशानों को जोड़ेंगे। तो इस तरह से salwar की मार्किंग हो गई है। अब हम इसकी यहाँ से कटिंग करेंगे। तो हमने कटिंग कर ली है। अभी नीचे जो कपड़ा बचा है इसमें से हम बेल्ट की कटिंग करेंगे। तो अभी इसको हम साइड में रखेंगे। तो इस कपड़े को हम ओपन करके रखेंगे। यहाँ पे जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम कट करेंगे। तो अभी देखिए हम इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर ये फोल्ड में था तो पूरा कपड़ा हमारा निकल के आया है। तो इस तरह से हमने इसको डबल फोल्ड करके रखा है। अभी हमें लंबाई लेनी है बेल्ट की। तो जो बेल्ट है हमारा वो सेवन इंच का रहेगा। तो उसमें हम दो इंच का मार्जिन ले लेंगे, डेढ़ इंच ऊपर से डोरी के लिए और हाफ इंच नीचे वाला पार्ट अटैच करने के लिए। इस तरह से हम दो इंच ले लेंगे मार्जिन। तो यहाँ पर हम नाइन इंच पर निशान लगाएंगे। तो पूरे में हम नाइन इंच पे निशान लगाते जाएंगे और स्ट्रेट लाइन ड्रा करेंगे। और इसकी कटिंग कर लेंगे।
तो इस तरह से हमने बेल्ट की लंबाई की कटिंग कर ली है। अभी इसकी चौड़ाई देखेंगे तो चौड़ाई इसकी 21 इंच है। तो चौड़ाई जितना आपका हिप का साइज़ है उसमें आपको छः इंच की लूजिंग लेनी है। तो मेरा हिप साइज़ है थर्टी सिक्स इंच, उसमें छः इंच की लूजिंग ले लेंगे तो वो आ जाता है फोर्टी टू इंच। तो फोर्टी टू का हमें हाफ़ करना है क्योंकि यहाँ पर ये डबल में है फैब्रिक, तो फोर्टी टू का हाफ़ हो जाएगा ट्वेंटी वन इंच। तो यहाँ पर ये ट्वेंटी वन इंच बराबर आया है। अगर आपका फैब्रिक यहाँ पे कम पड़ता है तो आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा कपड़ा जॉइंट करना पड़ेगा और बेल्ट की चौड़ाई बढ़ानी होगी। तो इस तरह से ये हमारा 42 इंच लंबा बेल्ट कट हो गया है। तो इस तरह से हमारे salwar की कटिंग हो गई है। ये नीचे वाला पार्ट है और ये ऊपर का बेल्ट है। तो इसकी स्टिचिंग हम अगले वीडियो में करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.